दोस्तों, मेरे चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आप लोग को बताने वाला हूं कि यहाँ पर कोई अगर आपके ऊपर मारपीट का जाकर केस दर्ज करा देता है और फिर यहाँ पर आपको पुलिस थाने से कॉल आता है, पुलिस आपको बुलाती है कि आप थाने आइए, नहीं तो आपके ऊपर वे कार्रवाई करेंगे। तो अब सवाल उठता है कि इस सूरत में आपको थाने जाना चाहिए और अगर नहीं जाना चाहिए तो क्या करना चाहिए। दोस्तों, यहाँ पर हो सकता है कि आपका किसी के साथ मारपीट हो और यहाँ पर सामान्य मारपीट हो, यहाँ पर उसकी भी गलती रही हो और आपकी भी गलती रही हो, लेकिन वह व्यक्ति पुलिस थाने में जाकर अगर आपके ऊपर केस दर्ज करवा देता है तो अब सवाल उठता है कि अगर पुलिस थाने से कॉल आता है तो फिर आपको क्या करना चाहिए। दोस्तों, यहाँ पर अगर पुलिस थाने से आपको कॉल आता है तो यहाँ पर हो सकता है कि यहाँ पर पुलिस ने अभी एफआईआर दर्ज आपके ऊपर नहीं की हो, बल्कि पहले इन्वेस्टिगेशन करना चाहती हो तभी वह केस दर्ज करेगी। तो यहाँ पर आप पुलिस थाने जा भी सकते हैं या फिर आप नहीं भी जा सकते हैं। अगर आप पुलिस थाने नहीं जाते हैं तो इसमें कोई भी दिक्कत नहीं है। आपको अगर पुलिस डिपार्टमेंट से कॉल आता है तो फिर आप कह सकते हैं कि या फिर क्या मैटर है, आप हमें बताइए। अगर केस दर्ज हुआ है तो आप एफआईआर नंबर बताइए या फिर एफआईआर की कॉपी भेजिए या फिर आप यहाँ पर हमें नोटिस जारी कीजिए। जी हाँ, अगर किसी के ऊपर केस दर्ज होता है और अगर पुलिस उसे थाना बुलाना चाहती है तो फिर यहाँ पर नोटिस जारी करके भी उसे थाने बुला सकती है। तो फिर आप उन्हें बोले कि आप एफआईआर की कॉपी दीजिए, लेकिन यहाँ पर अगर आप थाना जाना चाहें तो जा भी सकते हैं। ये नहीं कि आप थाने जाएंगे तो पुलिस आपको सीधे लॉकअप में बंद कर देगी, ऐसा नहीं है। पुलिस आपको ऐसे नहीं कर सकती है। पहले यहाँ पर पुलिस इन्वेस्टिगेशन करती है, अगर सही लगता है तब केस दर्ज करती है। जी हाँ, ऐसे भी सुप्रीम कोर्ट ने क्लियर कर रखा है कि जिस अपराध में सज़ा अगर सात वर्ष तक है तो इस मामले में पुलिस सीधे अरेस्ट नहीं करेगी। अगर गिरफ्तारी करना अति आवश्यक हो, जिसके ऊपर केस दर्ज हुआ हो, अगर केस में इन्वेस्टिगेशन में सहयोग नहीं करे तब गिरफ्तारी हो सकती है। तो यहाँ पर पुलिस आपको सीधे अरेस्ट नहीं कर सकती है। अगर गिरफ्तार कर भी लेती है तो फिर 24 घंटों के भीतर आपको मजिस्ट्रेट के समक्ष पेश करना होता है। और फिर गिरफ्तार होने के बाद यहाँ पर आपका यह राइट्स है कि आप अपने वकील से मिल सकते हैं, अपने परिजन से मिल सकते हैं, आप अपने वकील से राय मशवरा ले सकते हैं। पुलिस थाने में पुलिस आपके वकील से आपको मिलने से भी मना नहीं कर सकते हैं। लेकिन यहाँ पर अगर कॉल आता है तो आप खुद थाने नहीं जाएं, बल्कि आप किसी को भेजें, आप अपने वकील को भी भेज सकते हैं और वकील से राय मशवरा लेकर पहले पता करें कि किन धाराओं में केस दर्ज हुआ है। अगर गंभीर धाराओं में केस दर्ज हुआ है, यहाँ पर सामान्य मारपीट हुआ लेकिन यहाँ पर अटेम्प्ट टू मर्डर का केस दर्ज हो गया, तो फिर आपको चाहिए कि आप पहले यहाँ पर एंटिसिपेटरी बेल ले लें। जी हाँ, आप सेशन कोर्ट में एंटिसिपेटरी बेल के लिए अप्लाई करेंगे, अगर वहाँ से बेल ग्रांट नहीं होता है तो फिर आप हाई कोर्ट भी जा सकते हैं। आप पहले एंटिसिपेटरी बेल ले लें, फिर यहाँ पर आप पुलिस थाने में जाएं तो अच्छा आपके लिए यह रहेगा।
और फिर अगर आपके ऊपर गलत केस दर्ज हुआ है तो फिर आप यहाँ पर यह भी कर सकते हैं कि अपने बचाव में आप भी उसके ऊपर केस दर्ज करवा सकते हैं। या फिर अगर गलत मुकदमा है, आपने मारपीट नहीं किया बल्कि उसने मारपीट किया और उल्टे जाकर आपके ऊपर केस दर्ज करा दिया, तो फिर आप यहाँ पर सीधे हाई कोर्ट जा सकते हैं और हाई कोर्ट के माध्यम से अपने ऊपर हुए एफआईआर को रद्द करवा सकते हैं, केस करवा सकते हैं। और अगर आप पुलिस थाने भी जाते हैं और जो भी केस का आयु है, आप उनसे यहाँ पर शालीनता से बात करें, आप उन्हें समझाएं, अपने बातों को रखें। अगर आपके पास कोई भी सबूत है, ऑडियो है, वीडियो है, कोई भी रिकॉर्डिंग है, कुछ भी है, कोई विटनेस है, तो फिर आपको चाहिए कि आप पुलिस अधिकारी के सामने उन्हें पेश करें, आप उन्हें बताएं, आप उन्हें संतुष्ट करें। कई बार यह होता है कि आपको पुलिस थाने से कॉल आता है और अगर आप थाने जाते हैं और फिर अगर आप अपनी बातों को प्रभावित तरीकों से रखते हैं, आपके पास कोई एविडेंस होता है, तो फिर आपके ऊपर केस दर्ज नहीं होता है। और यहाँ पर पुलिस भी समझ जाती है कि जो भी बंदा कंप्लेन लेकर आया है वो मन ग्रंथ है, ऐसा हुआ ही नहीं। तो यहाँ पर आप थाने भी जा सकते हैं, लेकिन आप अकेले थाने नहीं जाएं, आप अपने परिजन को या फिर आप अपने वकील के साथ जा सकते हैं। या फिर अगर आपको पहले ही अंदेशा है कि यहाँ पर कुछ गड़बड़ हो गया है, यहाँ पर गंभीर धाराओं में केस दर्ज हुआ होगा, या फिर पुलिस भी यहाँ पर उस पार्टी से प्रभावित है, तो फिर आपको पहले एफआईआर की कॉपी वकील के माध्यम से निकलवाना चाहिए, फिर उसके बाद आपको एंटीसिपेटरी बेल लेना चाहिए, तभी आपको पुलिस थाने जाना चाहिए, यह आपके लिए अच्छा रहेगा। तो दोस्तों, मैं आशा करता हूँ आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर मन में कोई भी सवाल है तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करें, और अगर आप हमसे सीधे जुड़ना चाहते हैं, फ़ोन से बात करना चाहते हैं, मन में कोई भी सवाल है तो फिर आप हमें इंस्टाग्राम पर फॉलो करें। मेरा इंस्टाग्राम पर वही यूजर नेम है Pritesh one five eight four, आप हमें फॉलो करें, मैसेज करें। और अगर फ़ोन से बात करना है तो फिर इंस्टाग्राम पर ही मैसेज करके अपॉइंटमेंट ले लें। तो दोस्तों, आप इस वीडियो को अधिक से अधिक अपने दोस्तों और रिश्तेदारों में भी ज़रूर शेयर करें। हम लोग मिलते हैं अगले वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। तब तक आप अपना और अपने परिवार का ख्याल रखें।